हेलो फ्रेंड्स, sandhyakicooking में आपका स्वागत है। देखिए आज हम बनाते हैं gajar ka halwa, वो भी बिल्कुल नया तरीका से। सिर्फ हम एक गिलास की मदद से इसे ना ही घंटों तक घिसना और ना ही इसे घंटों तक पकाना। गाजर को हमने अच्छे से धोकर इसका ऊपर से हल्का हल्का छील लिया है और आगे पीछे दोनों भागों को थोड़ा थोड़ा कट कर लिया है। अब हम इसे जैसे हम सब्जी को छोटे छोटे टुकड़ों में कट करते हैं ऐसे ही हम सिंपली इसे कट कर लेंगे। आप चाहे तो इसे बीच से भी फाड़ कर कट कर सकते हैं। देखिए हमने ऐसे ही गोल गोल साइज में कट कर लिया है। आपको कट करने में मुश्किल से दो या तीन मिनट लगेंगे, आपके सारे गाजर कट हो जाएंगे। हमने करीब 500 ग्राम गाजर लिया है। आप अपनी सुविधा के अनुसार कम या ज़्यादा ले सकते हैं। देखिए सभी गाजर को हम पहले पतला पतला कट कर लेंगे। वीडियो पसंद आए तो लाइक करना, शेयर करना। चैनल पर पहली बार हो तो चैनल को सब्सक्राइब जरूर करना और बेल आइकन प्रेस कर लेना ताकि हमारी जो भी वीडियो आए उसकी नोटिफिकेशन आपको सबसे पहले मिले। देखिए ऐसे आप चाहें बीच से भी फाड़ सकते हैं इसको, कोई दिक्कत नहीं है। या दो चार टुकड़ों में भी कट कर सकते हैं, आपको जैसा आसान लगे। नहीं तो अगर घिस कर हम बनाते हैं तो घिसने में तो घंटों लग जाते हैं और हमारे हाथ भी घिस जाते हैं इस गाजर को घिसते घिसते। देखिए सभी को हमने कट कर लिया है। अब ले लेंगे हम एक कुकर, उसमें हम डाल देंगे और इसके साथ ही डालेंगे हम आधी कप पानी। आप चाहे तो इसके जगह पर दूध भी डाल सकते हैं, लेकिन कोई दिक्कत नहीं है, पानी ही डालें। और इसको दो से तीन सीटी हम हाई फ्लेम पे पका लेंगे। आप लो फ्लेम पे करें तो वो एक सीटी में ही आपका काम हो जाएगा। देखिए गाजर बिल्कुल पक चुका है, ये ईजली हाथों से मैक्स हो जा रहा है। अब हम इसको एक थाली में ट्रांसफ़र करेंगे और थोड़ा सा ठंडा होने देंगे, एक से दो मिनट। आप वैसे भी ठंडा ना भी होने दें, वैसे भी ले लें। एक गिलास ले लें जिसकी जिससे तले में पूरा फ्लैट हो, वैसे ही गिलास से हम इसको हल्का हल्का से दबाएंगे, ये सारे गाजर मैक्स हो जाएंगे। चाहे तो आप कोई आपके पास मैक्सर हो तो उसमें उससे दबाते हुए मैक्स इसे मैक्स कर दीजिए, कोई दिक्कत नहीं है। हमारे पास वो भी था लेकिन हमने आपका काम आसान हो इसलिए हमने गिलास से ही करके आपको दिखाया है। एक गिलास या कटोरी से भी आपका काम हो जाएगा। देखिए कितना आसानी से मैक्स हो जाता है। सिर्फ हमें हाई फ्लेम पे दो या दो या तीन सीटी पका लेना है, या लो फ्लेम पे करेंगी तो थोड़ा देर लगेगा, लेकिन एक सीटी में ही बिल्कुल ये पक जाएगा। इसलिए हाई फ्लेम पे करें, चार से पाँच मिनट लगेंगे, आपका गाजर पक के तैयार हो जाएगा।
और इसे चार से पाँच ही मिनट लगेंगे अब इसको बनाने में। बिल्कुल भी नहीं झंझट है, ना ही घंटों की मेहनत और ना ही घंटों तक बनाना। देखिए सभी हमारा मैक्स हो चुका है। अब हम ले लेंगे एक कढ़ाई, इसमें हम डालेंगे सिर्फ एक चम्मच घी। आपके पास हो तो डालें, नहीं तो इसे भी ना डालें, कोई दिक्कत नहीं है। देखिए ना ही इसमें घी की ज़रूरत है, ना ही खोआ, ना ही मावा और ना ही कोई और चीज़ का झंझट है। आप बिल्कुल आसान तरीके से बना सकते हैं। हमने घी को गरम कर लिया है और थोड़ा सा ही लिया है हमने एक चम्मच किशमिश और एक चम्मच कटे हुए बादाम। आपके पास हो तो डालें, नहीं तो स्किप कर दें, कोई दिक्कत नहीं है। ये तो अपने अपने टेस्ट के लिए हम डालते हैं सभी चीज़ें। देखिए अब हम डालेंगे इसमें अपना मैक्स किया हुआ गाजर। इसे डालकर हम एक से दो मिनट तक भून लेंगे ताकि इसमें अच्छे से घी और जो हमने डाला है उसका फ्लेवर आ जाए। थोड़ा सा हम भून लेंगे ताकि जो हमने पानी डाला था आधी कप, वो थोड़ा सा इसका कम हो जाए। वैसे भी वो पानी तो पता भी नहीं चल रहा है। अब इसे भूनने के बाद, अब आपके घर में तो वैसे भी दूध तो हर किसी के घर में आता होगा, आपको दूध डालने की ज़रूरत नहीं है इसमें, क्योंकि इसे ना पकाना तो है नहीं घंटों तक, क्योंकि ये बिल्कुल पक चुका है। अब इसमें सिर्फ आपको टेस्ट के लिए कुछ डालना होगा, जो चीज़ आप पसंद करते हो वो डाल सकते हैं। हमने इसे दो मिनट तक पकाने के बाद आधी कप सिर्फ हमने मलाई ली है, जो सभी के दूध पर इतना तो पड़ ही जाती है मलाई। और दो चम्मच हम इसमें चीनी डालेंगे। ये खाने वाले चम्मच से चार से या पाँच चम्मच होगी। आप अपने गाजर के अनुसार चीनी डालें, जितना मीठा खाना पसंद करते हो उतना कम या ज़्यादा कर सकते हैं। हमने पाँच चम्मच चीनी को लिया है और आधी कप दूध को, मलाई को, दूध नहीं मलाई थी, उसे डालकर हम अच्छे से इसे मिक्स कर लेंगे। देखिए सभी चीज़ों को हम मिक्स कर लेंगे। अब इसे भी पकने में सिर्फ हमें दो से तीन मिनट ही लगेंगे। बिल्कुल हमारा gajar ka halwa बन के तैयार हो जाएगा। और आप चाहें तो gajar ka halwa बनाने के और भी कुछ तरीके हैं, आप कमेंट करेंगे तो हम ज़रूर बताएंगे।
आप लोगों के कमेंट का हमें इंतज़ार रहता है। और वीडियो पसंद आती हो, थोड़ी सी भी पसंद आती हो तो वीडियो को लाइक ज़रूर कर दिया करें। देखिए ये एक से दो मिनट हो गया, बिल्कुल सूख चुका है। हमने लिया है दो इलायची, इसे भी हम कूट कर इसमें डाल देंगे फ्लेवर के लिए। ये आपके ऊपर है, आप पसंद करते हो तो डालें या स्किप कर दें। फिर से हम एक मिनट तक इसे भून लेंगे। देखिए हमारा gajar ka halwa बिल्कुल दस मिनट भी नहीं लगेगा बन के तैयार हो गया। आप इस तरीके से बनाएंगे, बहुत ही टेस्टी हलवा भी बन जाएगा। ना ही इसमें गुठलियाँ रहती है और ना ही कोई दिक्कत, बिल्कुल फटाफट बन के तैयार हो जाता है। और ना ही घिसने का झंझट, ना ही इसे घंटों पकाने का झंझट, बिल्कुल पाँच मिनट में बन के तैयार हो जाएगा। देखिए इसका नेचुरल कलर मैं दिखाती हूँ आपको, बिल्कुल भी कोई दिक्कत नहीं हुई बनाने में और बिल्कुल भी अच्छा कलर है। वीडियो देखने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद।